जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका एक बार फिर से इस नई वीडियो में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे जो ग्रामीण बैंक में वैकेंसीज निकलने वाली हैं उसके बारे में और डिटेल में चर्चा करेंगे कि EX SERVICEMEN के लिए इसमें किस किस प्रकार से मौके हैं और EX SERVICEMEN को ये जॉब ज्वाइन करने से क्या क्या फ़ायदे हैं। दोस्तों, सैनिकों से जुड़ी सारी खबरों को जानने के लिए सब्सक्राइब का बटन दबाएँ और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल का बटन दबाएँ ताकि सारी जानकारी आप तक पहुँचे सबसे पहले। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। दोस्तों, बात करें ग्रामीण बैंक की, तो जैसा कि आप जानते हैं कि जो EX SERVICEMEN के लिए क्लर्क का जॉब है वो नॉर्मली चार बैंकों में आता है। एक तो IBPS है जिसमें कि कॉमन रिटर्न एग्जाम होता है और जितने भी ग्यारह सरकारी बैंक हैं, एसबीआई को छोड़कर बाकी जितने भी बैंक हैं उन सब के लिए वो एग्जाम होता है। उसमें जो क्लरिकल की पोस्ट होती है, EX SERVICEMEN के लिए भी कोटा होता है। दूसरा जो आपकी ग्रामीण बैंक हैं इनके अंदर वैकेंसीज आती हैं जिसके बारे में हम आज इस वीडियो में चर्चा करेंगे। तीसरा एसबीआई के अंदर आती हैं और चौथा बहुत कम वैकेंसी आती है, लेकिन जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है, जो सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया है, उसके अंदर वो वैकेंसी आती हैं। आज की इस वीडियो में हम जो बात करने वाले हैं वो ग्रामीण बैंकों के बारे में बात करेंगे और ये भी वैकेंसी काफ़ी अच्छी है। RRB का मतलब है कि हर स्टेट के अंदर ग्रामीण बैंक होते हैं। जैसा कि आपने देखा होगा राजस्थान के अंदर राजस्थान मरुधरा ग्रामीण बैंक है, उसके बाद में हरियाणा के अंदर सर्व हरियाणा ग्रामीण बैंक है, इसी प्रकार से यूपी एमपी और जिस भी स्टेट से आप बिलोंग करते हैं आपने देखा होगा कि हर स्टेट के अंदर ग्रामीण बैंक होते हैं। और ये ग्रामीण बैंक के अंदर क्लर्क की पोस्ट निकलती है जिसको कि OFFICE ASSISTANT मल्टीपर्पज़ के नाम से जाना जाता है। एक चीज़ और बता दूं दोस्तों कि अलग अलग बैंकों में जो भी ये क्लरिकल पोस्ट का नाम है, किसी के अंदर OFFICE ASSISTANT मल्टीपर्पज़ बोला जाता है, किसी के अंदर जूनियर एसोसिएट बोला जाता है, किसी के अंदर असिस्टेंट बोला जाता है। तो मतलब इन सब का एक ही है, मतलब इन सब का है कि क्लरिकल पोस्ट है, वो बैंक की जो क्लर्क की पोस्ट है। तो काफ़ी लोग कंफ्यूज होते हैं कि OFFICE ASSISTANT मल्टीपर्पज़ का क्या काम है, तो इसमें कोई आपको डाउट करने की आवश्यकता नहीं है। सभी जो है ये क्लर्क की पोस्ट हैं, चाहे वो IBPS RRB में OFFICE ASSISTANT मल्टीपर्पज़ बोला जाए, चाहे वो एसबीआई में जूनियर एसोसिएट बोला जाए, तो सभी क्लर्क की पोस्ट हैं। तो दोस्तों अभी हम सबसे पहले बात कर लेते हैं जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है सैलरी की। तो दोस्तों इसमें EX SERVICEMEN के लिए पे फिक्सेशन है, जो भी ग्रामीण बैंक में जो भी EX SERVICEMEN भर्ती होते हैं उनको पे फिक्सेशन मिलता है। अभी काफ़ी लोग ये सवाल भी पूछते हैं कि जो EX SERVICEMEN है, सपोज़ करो कि वो एक ग्रामीण बैंक में भर्ती हो रहा है, एक एसबीआई में भर्ती हो रहा है, एक आईबीपीएस में भर्ती हो रहा है, एक आरबीआई में भर्ती हो रहा है, तो सैलरी में कितना क्या फ़र्क पड़ता है। सैलरी में पे फिक्सेशन होने के बाद कोई बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता है। कुछ एक पे एंड अलाउंसेज हैं जो कि बैंक टू बैंक डिफर करते हैं, लेकिन नॉर्मली आप मानो कि बहुत ज़्यादा सैलरी में फ़र्क नहीं पड़ता है। सैलरी लगभग सारे बैंकों में अगर किसी में भी आपका सिलेक्शन होता है तो सैलरी आपकी लगभग समान ही रहती है और अच्छी रहती है, क्योंकि EX SERVICEMEN जिस पे स्केल से आता है उसके अलावा भी बहुत सारे ऐसे पे एंड अलाउंसेज हैं जो बैंक की तरफ से मिलते हैं और वो सब लगा के काफ़ी अच्छी सैलरी हो जाती है। और अभी जो बाइपार्टाइट रिसेंटली जो बैंकों का सेटलमेंट हुआ है उसके बाद तो सैलरी और भी अच्छी हो गई है।
दोस्तों, एक और इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जो बैंकों का जो सिलेक्शन होता है काफ़ी फास्ट होता है। अगर आप किसी दूसरे स्टेट गवर्नमेंट की वैकेंसी में जाओगे या एसएससी में जाओगे, सीएचएसएल में जाओगे, सीजीएल में जाओगे, तो काफ़ी लंबा टाइम लग जाता है सिलेक्शन होने में, साल दो साल भी लग सकते हैं, ढाई साल भी लग सकते हैं। लेकिन जो बैंकों का प्रोसेस है काफ़ी फास्ट है। और आज हम जिस वैकेंसी के बारे में चर्चा कर रहे हैं, जो ग्रामीण बैंक की वैकेंसी इस साल जो अभी निकल रही है, उसमें अगर आप सेलेक्ट होते हैं तो आपको जनवरी 2025 तक आराम से ज्वाइनिंग मिल जाएगी। यानी कि आपको अगले सात आठ महीने में आराम से ज्वाइनिंग मिल जाएगी, आपकी सैलरी स्टार्ट हो जाएगी। तो एक ये फ़ायदा है कि काफ़ी अच्छा फास्ट प्रोसेस है बैंकों का, और सभी बैंकों का फास्ट है, ग्रामीण बैंक का भी फास्ट है, क्योंकि जो आईबीपीएस का जो सिस्टम है वो काफ़ी ठीक ठाक है, क्योंकि जो डेट होती है उन्हीं डेट के ऊपर एग्ज़ाम होता है, कैंसिल नहीं होती हैं डेटें, और मेंस एग्ज़ाम भी उसी हिसाब से होता है। दोस्तों, एक इंपॉर्टेंट चीज़ और डिस्कस कर लेते हैं जॉब लोकेशन के बारे में। तो यहाँ पर जैसे आप किसी दूसरे बैंक में जाते हो, एसबीआई में या फिर आईबीपीएस में, तो वहाँ पर आपके चांसेस रहते हैं कि आप अपने स्टेट से दूसरे स्टेट में स्विच कर सकते हैं, है ना। क्योंकि पिछला जो मैंने वीडियो बनाया था इंटर सर्कल ट्रांसफ़र का इंटर, वो आपने देखा होगा। तो वहाँ पर आपके पास पॉसिबिलिटी है कि आप एक जो स्टेट से दूसरे स्टेट में स्विच कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर अगर आपका सिलेक्शन होगा ग्रामीण बैंक में, तो फिर आप एक स्टेट से उसी स्टेट में आपको नौकरी करनी पड़ेगी। क्योंकि सपोज़ कीजिए कि आपका हरियाणा में सिलेक्शन हुआ सर्व हरियाणा ग्रामीण बैंक में, तो वो जो बैंक है वो सिर्फ हरियाणा के लिए ही है और हरियाणा के अंदर ही सीमित है, तो वो बैंक कहीं दूसरी जगह के ऊपर नहीं है। तो इस वजह से आपको फॉर्म भरते समय ये ध्यान रखना है कि आप उसी स्टेट से फॉर्म भरें जिसमें आपको पूरी नौकरी करनी है, चाहे वो आपका खुद का स्टेट हो, चाहे वो आपका पड़ोसी स्टेट हो, जो भी हो। लेकिन ये आपको ध्यान रखना है कि आपकी पोस्टिंग इसमें स्टेट से बाहर नहीं होगी। हाँ, विद इन स्टेट आपकी पोस्टिंग हो जाती है, विद इन स्टेट कोई ऐसा ज़्यादा लफड़ा नहीं है, हो जाती है, लेकिन स्टेट के बाहर आपकी पोस्टिंग इसमें नहीं रहेगी। तो जो लोग भी ट्राई करें ये सोच के उनको ट्राई करना है। एज रिलैक्सेशन की बात करें तो जो ग्रामीण बैंकों में OFFICE ASSISTANT मल्टीपर्पज़ यानी कि क्लर्क के लिए जो एज रखी जाती है 18 से लेकर के 28 वर्ष रखी जाती है। और EX SERVICEMEN को इसमें छूट है, जैसा कि बाकी सभी जॉब्स के अंदर होता है। उसको अपनी प्रेजेंट एज में से अपनी जो सेना की सर्विस है उसको माइनस करना है, प्लस उसको तीन साल और माइनस करना है, और उसके बाद जो उसकी एज है वो अट्ठाईस वर्ष से कम होनी चाहिए, तो वो सभी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, बात करें कि जो लोग ऑलरेडी कोई जॉब प्राप्त कर चुके हैं, काफ़ी लोगों के क्वेश्चन आते हैं कि ऑलरेडी वो जॉब में हैं और दूसरा जॉब में आना चाहते हैं, तो अगर वो इस वैकेंसी के लिए अप्लाई करेंगे, ऑलरेडी अगर ग्रुप सी और डी का कोई जॉब उन्होंने ले लिया है, तो फिर उनको सिर्फ एज रिलैक्सेशन मिलेगा, उनको EX SERVICEMEN का कोटा इसमें नहीं मिलेगा। दोस्तों, में बात करते हैं सर्विंग पर्सन की, तो जो लोग सेना में नौकरी कर रहे हैं और EX SERVICEMEN कोटे में अप्लाई करना चाहते हैं तो वो भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन शर्त यह है कि उनको अगले साल जून 2025 से पहले पहले रिटायर होना होगा। तो जिन लोगों का भी डिस्चार्ज जून 2025 से पहले पहले है वो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। कई बार ऐसा होता है कि जैसे जनवरी में लोगों की ज्वाइनिंग मिल जाती है, लेकिन आपका जो डिस्चार्ज है सपोज़ कीजिए मई में है, तो फिर आपको वो होल्ड कर लेते हैं और आपको किसी आगे वाले बैच के साथ ट्रेनिंग करवा के तो फिर आपको ज्वाइनिंग कराते हैं। तो कुल मिला के है कि जून 2025 से पहले पहले जिनका रिटायरमेंट है वो सभी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, बात करें क्वालिफिकेशन की, तो सभी जानते हैं कि जो भी बैचलर्स डिग्री यानी कि ग्रेजुएशन मांगते हैं बैंकों के अंदर, लेकिन अगर किसी के पास ग्रेजुएशन सर्टिफिकेट है जो कि मिलता है पंद्रह साल सेना में नौकरी करने के बाद, जो भी मैट्रिकुलेट एक्स सर्विसमैन है जिनको कि जो ग्रेजुएशन सर्टिफिकेट मिलता है, तो उस बेस के ऊपर भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, एक इसमें लोकल लैंग्वेज का टेस्ट होता है कि जिस भी स्टेट से आप अप्लाई करेंगे उस स्टेट का लोकल लैंग्वेज आपको आना चाहिए। तो अगर आप अपने स्टेट से अप्लाई कर रहे हैं तो कोई आवश्यकता नहीं है, अदरवाइज किसी आप दूसरे स्टेट से अप्लाई कर रहे हैं तो वहाँ पर आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम लोकल लैंग्वेज का टेस्ट होगा, तो वो आपको क्वालिफाई करना ज़रूरी है। तो ये आप ध्यान में रखना आपको अप्लाई करते समय। दोस्तों, बात करें फ़ीस की, तो एक्स सर्विसमैन के लिए इसमें एक सौ पचहत्तर रुपये की फ़ीस रखी गई है, जो कि काफ़ी नॉर्मल है, अप्लाई कर सकते हैं सभी। दोस्तों भी देख लेते हैं इसके सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में। तो इसका जो सिलेक्शन प्रोसेस है वो दो भागों में कंप्लीट होता है। पहले आपका प्री एग्जाम होता है, फिर आपका मेंस एग्जाम होता है। और आपका जितनी भी मेरिट है वो सारी मेंस के बेस पे बनती है। प्री एग्जाम सिर्फ क्वालिफाइंग इन नेचर है, उसमें जितने कैंडिडेट बैठते हैं उनमें से शॉर्ट लिस्ट होते हैं मेंस के लिए, और मेंस की जो कट ऑफ होती है वही आपके सिलेक्शन को प्रभावित करती है और उसी के बेस पे आपको मेरिट बनती है। मेंस 200 नंबर का होता है, लेकिन 200 नंबर को 100 नंबर में कन्वर्ट कर दिया जाता है और आपकी जो फाइनल मेरिट बनती है वो 100 नंबर की बनती है। दोस्तों, बात करें प्री एग्जाम की, तो इसमें एक इंपॉर्टेंट चीज़ है कि इसमें आपका इंग्लिश नहीं आता है, इसमें सिर्फ आपका रीजनिंग और आपका मैथ्स आता है। 40-40 नंबर के क्वेश्चन होते हैं, 40-40 मार्क्स के होते हैं और इसके लिए आपको समय मिलेगा 45 मिनट का, यानी कि टोटल 80 क्वेश्चन है जो कि 80 मार्क्स के हैं और वो आपको 45 मिनट में करने हैं। बात करें मेंस एग्जाम की, तो मेंस एग्जाम में आपके reasoning, computer knowledge, general awareness, English या हिंदी में से एक और आपका मैथ्स आएगा। तो इन सब के 200 क्वेश्चन होंगे जो कि 200 मार्क्स के होंगे और इसके लिए आपको समय मिलेगा दो घंटे का। दोस्तों, हिंदी इंग्लिश के अलावा आप अन्य कई भाषाओं में भी ये पेपर अटैम्प्ट कर सकते हैं। तो जो डिटेल यहाँ पर दी गई है उसको आप देख सकते हैं। अलग अलग स्टेट के लिए कुछ एक अलग अलग भाषाएँ भी हैं जिनका कि आप इस्तेमाल कर सकते हैं एग्जाम के दौरान। दोस्तों, इस एग्जाम में पॉइंट टू फाइव की नेगेटिव मार्किंग भी है, तो एग्जाम देते समय आपको ध्यान रखना है कि आप अगर गलत क्वेश्चन करेंगे, अगर जवाब गलत देंगे तो आपको पॉइंट टू फाइव की पेनल्टी उसमें लगेगी। दोस्तों, हम देख लेते हैं अप्लाई कैसे करना है। तो आपको IBPS की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके इसमें अप्लाई करना है और जब इसका डिटेल नोटिफिकेशन आएगा तो हम एक और वीडियो लेके आएंगे जिसमें आपको डिटेल में बताऊंगा कि किस प्रकार से आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, बात करें कट ऑफ की या सिलेक्शन की कि एक्स सर्विसमैन का जो सिलेक्शन है वो कितने मार्क्स में हो जाता है, तो नॉर्मली ये डिपेंड करता है स्टेट वाइज, हर स्टेट के अलग अलग कट ऑफ बनती है। लेकिन अगर मैं आपको एक एवरेज आइडिया दूँ तो अगर आप 200 में से अगर मेंस में 100 मार्क्स सिक्योर करते हैं तो डेफिनेटली आपका किसी भी स्टेट से सिलेक्शन है वो हो जाएगा। दोस्तों, अंत में बात कर लेते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में। तो इसके जो ऑनलाइन फॉर्म है वो 1 जून 2024 से स्टार्ट होंगे। फॉर्म्स को फिलअप करने की लास्ट डेट है वो 28 जून 2024 है। दोस्तों, इसका जो एग्जाम हो 3 अगस्त से लेकर के 18 अगस्त 2024 के बीच में होगा। तो दोस्तों, ये थी सारी जानकारी। उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें और बने रहे मेरे साथ इसी प्रकार के इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के लिए। वीडियो में बने रहने के लिए आप सभी का धन्यवाद। जय हिंद।